में सीमलवाड़ा पंचायत समिति के चाडोली गांव में पिछले आठ दिनों से पैंथर का खौफ लगातार बना हुआ है और इस पैंथर का आतंक इस कदर हावी है कि इसने अभी तक एक बैल और एक भैंस का शिकार कर लिया है। इस खबर के बाद लोगों में डर का माहौल बना हुआ है। स्थानीय निवासी प्रवीण पाटीदार ने यह बताया है कि पैंथर को गांव के आसपास दो तीन बार देखा गया है। उन्होंने ये भी बताया कि किसानों को अपनी फसल देखने के लिए रात में खेतों में जाना पड़ता है, इससे किसानों के अंदर भय का माहौल है। उन्होंने कहा कि वन विभाग से जल्द रेस्क्यू करने की अपील भी की गई है। तो पैंथर का खौफ लोगों के अंदर लगातार बरकरार है। बैल और भैंस का आपको बता दें कि ये पैंथर शिकार कर चुका है। वन विभाग ने अब इसको जल्द ही रेस्क्यू करने के उपाय शुरू कर दिए हैं, क्योंकि ग्रामीण इससे दहशत में हैं और पैंथर लगातार इस इलाके में मूव कर रहा है, इसलिए लोगों के अंदर भय का माहौल है। ग्रामीणों को भी नुकसान पहुंचा सकता है ये पैंथर, क्योंकि अभी तक जानवरों को इसने अपना शिकार बनाया है। लेकिन ग्रामीण अब वन विभाग से गुहार लगा रहे हैं और वन विभाग अलर्ट मोड पर है। देखना यह है कि वन विभाग कब तक इस पैंथर का रेस्क्यू कर पाता है। और चलिए इसी के साथ रुक रहे हैं यहाँ पर एक छोटे से ब्रेक के लिए।